नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका my kisan dost YouTube channel पर। मेरा नाम है यश जाट और दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैं मध्य प्रदेश के किसानों से मिलने की जो यात्रा है वो शुरू कर दी है। इसी यात्रा के दौरान मैं आया हूँ उज्जैन ज़िले में। उज्जैन ज़िले में हमारे साथ गिनौदा गांव से मौजूद है गिरधारी लाल जी चौधरी। आप पाटीदार समाज से हैं और आप काफ़ी बड़े पैमाने पर गो आधारित कृषि करते हैं, जिसे हम जैविक कृषि के नाम से जानते हैं। तो आज सर से हम चर्चा करते हैं कि वो किस किस तरीके से अपनी खेती को करते हैं। सर आप हमें बताइए कि आप अपनी खेती में क्या क्या उपयोग करते हैं, किस तरीके से खेती करते हैं?
सर हम अपनी खेती में गाय से जो वेस्ट मिलता है, गोबर और जो पीछे देख रहे हैं आप ये बाड़ा पूरा, इससे जो मिलता है इसको केंचुआ खाद के रूप में परिवर्तित करते हैं और उसके बाद में फिर अपने खेत में डालते हैं, है ना।
जी। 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 जी।
खेत में एक बीघे में हम पाँच क्विंटल केंचुआ खाद डालते हैं, मतलब दस कट्टे, है ना।
अच्छा। जी।
और फिर फसल जो भी पद्धति है परंपरागत लगाने की वाली सीडिल से बो देते हैं, है ना।
जी। अच्छा सर, आप ये हमें बताइए कि आप अपने फसलों के ऊपर और क्या क्या स्प्रे करते हैं और कितने समय से जैविक खेती कर रहे हैं?
सर ये मैं पाँच साल से कर रहा हूँ, ये चार पूर्ण हो गई, ये पाँचवा चल रहा है अभी।
पाँच साल से जैविक खेती, पांचवा साल चल रहा है।
हाँ,
जी। यदि फसलों को आप पोषण के लिए क्या उपयोग करते हैं?
हम पोषण के लिए जीवामृत बनाते, अमृत पानी, है ना, वो या है बना हुआ आपने को जो बताया था आपको।
जी। जी। जी जी। वेस्ट डिकम्पोजर का भी इस्तेमाल करते हैं?
नहीं, डी वेस्ट डिकम्पोस्ट का उपयोग नहीं करते हैं, जीवामृत से ही पूरा मतलब वो।
अच्छा, जीवामृत से ही आप अपने। जी। और यदि फसलों पर किसी प्रकार के रोग आते हैं, कीट आते हैं, तो उसके लिए आप क्या उपयोग?
यदि कीट आते हैं उसके लिए पंचपत्ती काढ़ा का उपयोग करते हैं, गौमूत्र और पाँच सात प्रकार की जो पत्तियाँ होती है जहरीले
जी। जी।
वृक्षों की, उसका उपयोग उसमें डाल करके करीब बीस दिन के बाद उसका उपयोग कर सकते हैं।
जी।
वो महीना भर भी रहती है और दो महीने भी पड़ी रहती है, उसका उपयोग करते हैं।
जी। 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 जैसा कि सर मैं यहाँ देख पा रहा हूँ, आपने कई सारे केंचुआ बेड बना रखे हैं जहाँ केंचुआ खाद आप तैयार कर रहे हैं।
जी
तो किस तरीके से इस खाद को तैयार किया जाता है, थोड़ा सा हमारे किसान भाइयों को बताइएगा।
जी सबसे पहले तो केंचुआ खाद बनाने के लिए जो पशु ऐसो जो वेस्ट आता है उसको कुछ कचरा मिला दो, बीस परसेंट कचरा, उसके बाद में वो पानी से भिगो करके उसको रख दो।
जी। जी। जी।
एक महीने भर बाद उसको पानी में भिगो करके पलटी देना होता ताकि उसके अंदर की जो हीट है, गर्मी, वो निकल जाए।
जी। जी।
वो निकलने के बाद एक फीट गहरा गड्ढा समतल ज़मीन में जो मैंने बना रखा है, जो मैं बना रहा हूँ।
जी।
अन्य प्रकार और भी विधियाँ है।
जी।
एक फीट ज़मीन के अंदर गहरा गड्ढा, तीन फीट चौड़ाई और लंबाई अपनी सुविधा अनुसार दस फीट, बारह फीट, पच्चीस फीट जितनी भी आप ले जाए।
जी। जितने चाहे किसान भाई। हम्म। जी जी।
और फिर उसके नीचे सबसे पहले एक समतल एक बेड जैसा बना दो, उसमें चार इंच मोटे पत्थर या ईंट के टुकड़े डालते हैं।
जी। जी।
और टुकड़े डालने के बाद तीन इंच पतली लकड़ी उसके ऊपर एक बिछा देते हैं पूरी परत।
जी। जी।
और
सर इसे बिछाने का क्या मकसद रहता है, ये भी हमारे किसान भाइयों को थोड़ा सा बताइए आप।
सर ये पत्थर और लकड़ी बिछाने का मतलब ये रहता है कि एक प्रकार से केंचुए के लिए रहने के लिए जगह हो जाती है।
जी।
पत्थर के बीच में जो जगह होती है उसमें केंचुआ ऊपर यदि उसको कोई खतरा महसूस होगा या गर्मी ज़्यादा लगेगी उसको या ठंड ज़्यादा लगेगी, वो उसमें अंदर जा कर के बैठ जाएगा।
जी। जी। जी।
और केंचुआ जो प्राणी है वो ज़मीन से जुड़ा हुआ है, ज़मीन के अंदर रहना पसंद करता है।
जी। जी। हाँ, ये भी काफ़ी अच्छी बात बताई कि जब भी उसको गर्मी लगे या फिर ज़्यादा ठंड लगे तो वो वहाँ सुरक्षित रह सके, और जब भी खाद इकट्ठा करें तो उस समय वो केंचुए उसमें नहीं आए।
हाँ, वो खाद इकट्ठा करने के लिए यदि वो पानी देना बंद कर दो, यदि खाद तो पूरा बेड हो गया, आठ दिन पहले पानी देना बंद कर दो, आठ दिन बाद उसके ऊपर ऊपर से वो खाद निकालते जाओ, और जितनी नमी कम होती जाएगी केंचुआ नीचे बैठता जाएगा।
जी। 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 जी।
यदि पूरा बेड निकल गया तो वो पत्थर और लकड़ी के नीचे केंचुआ चला जाएगा।
जी।
फिर जो ठंडा किया हुआ खाद है अपना, वो भी वापस उसकी एक परत चढ़ा दो, तो उसमें होगा तीन फीट में ढाई फीट ऊंचा बेड बना देते हैं।
जी। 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 अच्छा।
तो वो आ, मतलब दस किलो केंचुआ यदि एक बेड में होंगे तो वो ढाई से तीन महीनों में तैयार हो जाएगा पूरा।
जी। जी। तो सर आपने इतने सारे बेड बना रखे हैं, तो क्या ये जो केंचुआ खाद है आप अन्य किसानों को भी उपलब्ध कराते हैं?
हाँ, हमारे उपयोग करने के बाद जो बचता है, किसी आवश्यकता लगती है तो हम दे देते हैं।
जी। जी, किस मूल्य में आप उनको देते हैं?
हाँ, उनको अभी तो सात रुपये किलो में देते हैं, सात रुपये किलो।
सात रुपये किलो में। सर कई बार देखा है कई सारी कंपनियां हैं जो इस तरीके से वर्मीकम्पोस्ट तैयार करके किसान भाइयों तक उपलब्ध करवा रही है, उसकी रेट भी मैंने देखी है कहीं ज़्यादा है, है ना।
जी हाँ
लेकिन ज़्यादा होने के बावजूद भी उन्हें जो शुद्ध चीज़ें होती है, यानी कि शुद्ध जो खाद होता है वो नहीं मिल पाता है। उसके अंदर मैंने कई बार देखा है कई सारे जो किसान मेरे मिलने वाले हैं वो बताते हैं कहीं कहीं तो बालू रेत मिला दी जाती है, कहीं कहीं जो जो मिट्टी होती है खेतों की वो मिला दी जाती है।
हाँ,
तो यदि कोई किसान भाई इस तरीके से खाद खरीदता है तो उसके पहचान का कोई ऐसा तरीका है जिससे किसान भाई को पता चल जाए कि ये शुद्ध जैविक अपने केंचुआ वाला खाद है?
उसकी पहचान का तरीका है, केंचुआ खाद लीजिए आप, उसमें पानी में भिगो दीजिए, उसमें जितनी भी मिट्टी या पत्थर होंगे वो नीचे बैठ जाएंगे पूरा।
जी। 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 अच्छा, तो सर आपके यहाँ केंचुआ खाद भी मौजूद है, तो क्या हम एक प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं?
हाँ हाँ, कर सकते हैं आप।
तो चलिए दोस्तों जानते हैं गिरधारी लाल जी से कि जो केंचुआ खाद है वो किस तरीके से हम उसकी परख कर सकते हैं कि वो शुद्ध है।
सबसे पहले हमें ऐसा कोई तसला लेना रहता है।
चलिए एक पात्र लीजिए, फिर ये केंचुआ खाद इसके अंदर डालिए, थोड़ा पानी पानी डाल,
जी जी। उसके बाद ये पानी डालना रहता है।
बस बस बस। अब इसमें ये जो भी कचरा है ये ऊपर तैरने लग जाएगा, जो भी वेस्ट बचा कचरा है ये ऊपर तो तैरेगा, और बाकी जो खाद है ये बीच में थोड़ी देर में इसको ये हिला दो, ये पूरी इस पानी में घुल जाएगी।
जी जी जी
जो गोबर है
जी। ये पूरी तरीके से अच्छे से घुल गई है।
ये पूरी घुल गई है।
हम्म हम्म।
अब इसमें से यदि
पत्थर का तो वैसे भी पता चल जाता है कि अंदर पत्थर है।
ये पत्थर आपको कोई यदि दिखेगा, ये पत्थर कोई है, ये आपको अंदर अब अलग से निकल दिखने लग जाएगा।
जी जी
यदि कोई है ज़्यादा यदि मिलाया हुआ है तो वो ज़्यादा दिखेगा, और ज़्यादा वजन उतारने के लिए।
जी। हाँ, ज़्यादा वजन उतारने के लिए भी मिला लेते हैं।
यदि आप हाथ से संभालो, अंदर पत्थर यदि होगा तो वो सब आप ऐसे आपको पत्थर मिल जाएंगे, ये कुछ भी नहीं है अंदर।
जी जी। हम्म हम्म। बिल्कुल भी इसके अंदर हम देख पा रहे हैं जहाँ तक बिल्कुल भी सिर्फ गोबर है।
जो भी गोबर और ये जो है वो पत्थर जो होंगे वो अपने आप
हाँ जी।
मिल जाएंगे।
ये बिल्कुल इसके अंदर सिर्फ गोबर हमें देखने को मिलेगा, बाकी ये सारा अंदर घुल चुका है।
ये पत्थर है, ये कुछ बचा हुआ जो पत्थर है, मतलब कुछ तो जानवरों के उधर से आ जाता है वो चलेगा।
कुछ एक पत्थर है। जी।
यदि ज़्यादा किसी ने मिलावट की है तो फिर वो अंदर ऐसे यदि प्रयोग करके कोई भी किसान भाई अपने खाद की जांच कर सकते हैं कि केंचुआ खाद शुद्ध है या नहीं है, है ना।
तो वो पता चल जाएगा कि केंचुआ खाद शुद्ध है कि नहीं है। जी ठीक है। तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से आप अपने केंचुआ खाद का टेस्ट कर सकते हैं कि उसमें किस तरीके का कोई मिलावट तो नहीं है। सर ने काफ़ी अच्छी जानकारी दी है। सर आप हमें ये बताइए कि आप कौन कौन सी जैविक फसलें अपने खेतों में उगाते हैं?
सर हम जैविक फसलें जो भी हमारे गांव में जो पहले से होती आई है वो सभी फसलें मैं करता हूँ।
जी
मैं अपने अभी इस सीज़न में मैंने सोयाबीन भी लगाई है, उड़द भी लगाया है, मक्का भी है, मूंगफली भी है, सब्जी के रूप में कद्दू एवं लौकी भी है, आ, हल्दी भी लगाई हुई है।
जी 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 जी। गेहूं भी लगाते हैं आप?
हाँ, गेहूं के सीज़न में हम गेहूं लगाते हैं, चना लगाते हैं, मटर बहुत अच्छी होती है हमारे इधर, तो मैं खुद भी मटर लगाता हूँ, पूरा जैविक।
जी। पूरा जैविक लगाते हैं? अच्छा, तो सर ने काफ़ी अच्छी बात बताई है और इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जो भी जैविक खाद्य सामग्री खरीदना चाहते हैं, चाहे गेहूं हो, मटर हो या फिर उड़द हो, तो आप सर से संपर्क कर सकते हैं। उज्जैन के पास गिनौदा गांव है इनका। तहसील कौन सी है सर आपकी?
खाचरोद तहसील।
खाचरोद तहसील के रहने वाले हैं और ये पूर्ण तरीके से गो आधारित कृषि करते हैं। आज का जो वीडियो है आपको निश्चित ही पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अन्य किसान भाइयों तक शेयर करिएगा। जल्दी मुलाकात करेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।